हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां पर आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर डेली सौ से अधिक क्वेश्चन जो है क्विज के रूप में करवाए जाते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, क्विक Revision सीरीज का पी वाई क्यू पार्ट चल रहा है, तो आज हम उसका अगला भाग देखेंगे। आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, सामाजिक क्रिया और प्रतिक्रिया के व्यष्टि स्तर पर आत्म के संगठन या संयोजन से किसका सरोकार है? मीड का, इरविन गॉफमैन का, बर्गर का या लकमैन का। तो जो राइट आंसर होगा वह मीड हो जाएगा। इन्होंने सामाजिक क्रिया और प्रतिक्रिया के व्यष्टि स्तर को आत्म के संगठन या संयोजन के रूप में देखा है, जिसे हम स्व के सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं, आई और मी। अगला, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। सूची एक में पुस्तक है और सूची दो में उनसे संबंधित प्रश्न है। सूची एक में है पहला प्रश्न है the structure of social action की बात करते हैं Talcott Parsons, the phenomenology of the social world, यह पुस्तक जो है अल्फ्रेड शूट्स से संबंधित है। वहीं presentation of self in everyday life की बात करते हैं हराल्ड गारफिंकल, और studies sorry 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 presentation in self everyday life जो है इरविन गॉफमैन की सम, से संबंधित है। और वहीं जो है स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी की बात करते हैं हेराल्ड गारफिंकल। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा तीन एक चार और दो, तीन एक चार दो हमारा बी ऑप्शन है। एक बार फिर से देख ले रहे हैं कि the structure of social action की बात करते हैं Talcott Parson, the phenomenology of the social world की बात करते हैं Alfred Schutz, presentation of self in everyday life की बात करते हैं इरविन गॉफमैन, और स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी लोक विधि विज्ञान की बात करते हैं हेराल्ड गारफिंकल। तो राइट आंसर हमारा बी है। अगला है, किसने कहा है कि नौ प्रकार्यवाद क्रिया और व्यवस्था पर लगभग समान ध्यान देता है? अलेक्जेंडर पी कोलमी, जी रोड से या उपर्युक्त सभी। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ए।
जो नव प्रकार्यवाद क्रिया तथा समाज व्यवस्था पर लगभग समान ध्यान देता है, यह अलेक्जेंडर का कथन है। अगला है प्रकार्यवाद सिद्धांत, प्रकार्यात्मक सिद्धांत के स्वसमीक्षात्मक तत्व के रूप में नव प्रकार्यवाद की व्याख्या किसने की है? Alexander and Gisin, Colmy and Rothsay, Rothsay and Gisin, Alexander and Colmy. तो यहाँ राइट आंसर होगा डी, अलेक्जेंडर और कोल्मी ने प्रकार्यात्मक सिद्धांत की स्वसमीक्षात्मक तत्व के रूप में नव प्रकार्यवाद की व्याख्या की है। अगला है, मार्क्स के मूल कृतियों के अंशों में अंतर्निहित आर्थिक निश्चयवाद की आलोचना किसने की है? जुर्गेन हैबरमास, टीबी बाटोमोर, मोरे, अल्थ्यूजर। तो लुइस अल्थ्यूजर ने मार्क्स की मूल कृतियों के अंशों को दो वर्गों में विभाजित किया है, एक युवा मार्क्स और दूसरा इन्होंने परिपक्व मार्क्स की चर्चा की है। अगला है, समीक्षात्मक सिद्धांतवादियों का कथन है कि आर्थिक निश्चयवाद गलत था, आर्थिक निश्चयवाद गलत नहीं था, आर्थिक निश्चयवाद गलत नहीं था, परंतु सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं के साथ इसका सरोकार होना चाहिए। आर्थिक निश्चयवाद गलत था, इसे सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं का साथ सरोकार होना चाहिए। तो यह राइट आंसर हो जाएगा सी, आर्थिक निश्चयवाद गलत नहीं था, परंतु सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं के साथ इसका सरोकार होना चाहिए, ऐसा समीक्षात्मक सिद्धांतवादियों का मानना था, जैसे मैक्स वेबर आदि का। अगला है, नौ मार्क्सवादियों में से किसने निश्चय पूर्वक कहा है कि परिपक्व मार्क्स किसी भी माननीय स्वभाव का जो है विश्वास नहीं करता है? जुर्गेन हैबरमास, हार्वे, डेहरनडॉर्फ या अल्थ्यूजर। तो अल्थ्यूजर का कथन है कि परिपक्व मार्क्स किसी भी माननीय स्वभाव के विश्वास नहीं करता है। अगला है, मस्तिष्क की सामाजिक मस्तिष्क की संरचनाओं तथा समाज की संरचनाओं के बीच संबंध किसने अवलोकित किया है? लेमार्ट, रेडक्लिफ ब्राउन, लेवी स्ट्रास या मिशेल फूको। तो यहाँ राइट आंसर होगा लेवी स्ट्रास हैं, जो कि मस्तिष्क की संरचनाओं तथा समाज की संरचनाओं के बीच संबंध स्थापित करते हैं। अगला है, उत्तर संरचनावादियों में से किसने ज्ञान और शक्ति के बीच संबंध पर बल दिया है? लेमर्ट, मिलर, लेवी स्ट्रास या मिशेल फूको। तो राइट आंसर हो जाएगा मिशेल फूको ज्ञान और शक्ति के बीच संबंध की चर्चा करते हैं। अगला है, किसने भाषा और सामाजिक संस्थाओं की विसंरचना की बात कही है?
देरीदा, गाडेलियर, फूको, स्मिथ। तो राइट आंसर होगा जैक्स देरीदा भाषा और सामाजिक संस्थाओं की बीच संरचना की चर्चा करते हैं। अगला है, किसने ऐसे वैकल्पिक स्थिति अर्थात वैकल्पिक समाज की कल्पना की है जिसमें वाणी या वाक मंच को संचालित करना बंद कर देती है? फूको, देरीदा, लेमर्ट या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो वाणी या वाक मंच को संचालित करना बंद कर देगी, इन्होंने वैकल्पिक समाज की कल्पना की है, वह दरीदा है। उत्तर आधुनिकतावादियों के अनुसार आधुनिकता के कौन से विचार समाप्त या मृत समझे जाते हैं? तर्कणा, तर्कसंगतता तथा प्रगति, तर्कसंगतता, प्रगति तथा वस्तुनिष्ठता, वैधता, तर्कसंगतता तथा वस्तुनिष्ठता, वस्तुनिष्ठता, तर्कसंगतता या तर्कणा। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा वैधता, तर्कसंगतता एवं वस्तुनिष्ठता जो है आधुनिक उत्तर आधुनिकता के अनुसार आधुनिकता में समाप्त समझे जाते हैं। अगला है, कौन आधुनिकता को अधूरा या असमाप्त प्रोजेक्ट समझता है? देरीदा, गिडिंग्स, अल्थ्यूजर या जुर्गिन हैबरमास। तो हैबरमास का कथन है कि आधुनिकता को अधूरा या असमाप्त प्रोजेक्ट है। अगला है, भारत के संपूर्ण समुदायों पर कार्य अर्थात पीपल ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बानवे किसकी पहल थी? N K Bose, K S Singh, Jogendra Singh या एम एन श्रीनिवास। तो यहाँ राइट आंसर होगा के एस ने सिंह जो है पीपल ऑफ इंडियन प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बानवे पर पहल किया था। अगला है, जी एस घुरिये के अनुसार जाति प्रथा से प्रभावित समाज का विशेषताएं कौन सी है? समाज का खंडित विभाजन, सिविल तथा धार्मिक क्षमताएं, खान पान तथा सामाजिक अंतःक्रिया पर रोक तथा उनमें पदानुक्रम, व्यवसाय तथा विवाह का विकल्प। तो यहाँ राइट आंसर हो जो हो जाएगा वह होगा बी, समाज का खंडित विभाजन और खान पान, सामाजिक अंतःक्रिया पर निषेध या रोक और उनमें पदानुक्रम की अनुक्रिया की बात जो है जाति प्रथा के रूप में जी एस घुरिये बात करते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे बी है, एक और तीन। अगला है, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो सूची एक में लेखक हैं, सूची दो में पुस्तकें। तो जी एस घुरिये बात करते हैं शेड्यूल ट्राइब की बात करते हैं G S Ghurye. N K Bose बात करते हैं tribe life in India. Surjit Sinha बात करते हैं हमारे field studies on the people of India method in perspective. और वहीं डी एन मजूमदार बात करते हैं races and culture of India पर। तो यहाँ राइट आंसर जो होगा दो तीन चार एक, तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा।
अगला है, किसका कथन है कि भारतीय इतिहास की संपूर्ण प्रक्रिया यह दर्शाती है कि जनजातीय तत्व सामान्य समाज के साथ एक ही हो रहे हैं? R Radcliffe Brown, D D Kosambi, S S Sarkar या एम मेरियाट। तो राइट आंसर हो जाएगा डी डी कोसाम्बी का कथन है कि जो भारतीय इतिहास की संपूर्ण प्रक्रिया यह दर्शाती है कि जो जनजातीय तत्व हैं वह समान समाज में सम्मिलित या एक हो रहे हैं। अगला है, यह किसका कथन है कि शुद्धता तथा अशुद्ध के बीच मूलभूत विरोधों की धारणा जाति प्रथा का प्रमाण चिन्ह है? अर्थात किसने जाति प्रथा को शुद्धता एवं अशुद्धता के रूप में विभाजित किया है? M N Srinivas, Louis Dumont, Surjit Sinha, Bhimrao Ambedkar. तो राइट आंसर बी हो जाएगा। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अधिक पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। अगला है, डीपी मुखर्जी अपने मार्क्सवादी कहलाने के बजाय मार्क्स वैज्ञानिक कहलाना पसंद करते हैं, सही है। कारण दिया है, इन्होंने भारतीय परंपरा तथा आधुनिकता के बीच मुठभेड़ की द्वंद्वात्मक व्याख्या की चेष्टा की है, जो मूल्य समावेश तथा सांस्कृतिक संश्लेषण पर अधिक बल देती है और वर्ग संघर्ष को कम करती है। तो इनका जो है राइट है, दोनों कथन एवं कारण दोनों सही है और ये सही की व्याख्या करता है। अगला है, प्रभु जाति एम एन श्रीनिवास के अनुसार कौन सी विशेषताएं हैं? संख्यात्मक बल, राजनीतिक शक्ति, भूस्वामित्व के माध्यम से आर्थिक सत्ता, पश्चिमी शिक्षा और प्रशासन की नौकरी, आय का शहरी स्रोत। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा एम एन श्रीनिवास के अनुसार जो है वह ए हो जाएगा, एक थर्ड, एक दो और चार। इन्होंने राजनीतिक शक्ति और संख्यात्मक बल की चर्चा की है। आर्थिक भूस्वामित्व में आर्थिक सत्ता की बात की है और शहरी आय एवं स्रोत की बात कौन करते हैं? प्रभुजात के लिए एम एन श्रीनिवास ने प्रमुख विशेषताओं के रूप में बताया है। अगला है, कौन सा परिप्रेक्ष्य इस मान्यता पर आधारित है कि भारतीय समाज अद्वितीय है और भारतीय सामाजिक संस्थाओं के मूल कृतियों द्वारा बेहतर से समझा जा सकता है? उपाश्रयण, भारतीय विधा शास्त्र संबंधी, सभ्यता संबंधी या संरचनात्मक प्रकार्यात्मक। तो भारतीय विधा शास्त्र यह बताता है कि अगर हम भारतीय समाज को समझना चाहते हैं तो जो भारतीय सामाजिक संस्थाओं के ऊपर मूल कृतियाँ लिखी गई हैं उन्हें पढ़कर हम बेहतर समझ सकते हैं। अगला किसने कहा है, हालांकि मानसिक प्रक्रियाओं पर वेबर का कार्य सुझाव सुझावात्मक है, यह मुश्किल है कि सूक्ष्म समाजशास्त्र का आधार हो। Alfred Schutz, Ed Garfinkel, N Gluckman या पीटर बर्गर। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा अल्फ्रेड शुट्स का सुझाव था कि मानसिक प्रक्रियाओं पर वेबर ने सुझाव सुझाव दिया है, लेकिन हम इसे सूक्ष्म समाजशास्त्र का आधार नहीं मान सकें, यह मुश्किल है।
अगला है, नृजाति वैज्ञानिक निम्न में से इच्छुक होते हैं। सूक्ष्म संरचनाएं, दीर्घ संरचनाएं, न तो सूक्ष्म और न ही दीर्घ प्रणाली या कलापूर्ण प्रणालियों जो दोनों प्रकार की संरचनाएं बनाती हैं। तो नृजाति वैज्ञानिक इच्छुक होते हैं वह कलापूर्ण प्रणालियों जो कि दोनों प्रकार के संरचनाएं बनाती हैं। अगला है, निम्नलिखित विचारों में से कौन किसका हैबरमास द्वारा समर्थन नहीं किया गया है? अधूरी परियोजना के रूप में आधुनिकता, वह आधुनिकता का प्रतिरक्षक है, वह आधुनिकता की संभावना के संबंध में मानव द्वेषी है, वह आधुनिकता को स्वयं के साथ भिन्नता के रूप में देखता है। तो यहाँ पूछा कौन सा नहीं किया गया है, तो उन्होंने कहा कि वह आधुनिकता की संभावना के मध्य संबंध मानव द्वेषी की चर्चा हर्बरमास नहीं करते हैं, जबकि उन्होंने आधुनिकता को अधूरी परियोजना के रूप में देखा है, उन्होंने आधुनिकता के प्रतिरक्षक के रूप में चर्चा की है, उन्होंने हैबरमास ने आधुनिकता को स्वयं के साथ भिन्न रूप में देखा है। यह तीनों कथन हैबरमास के विचार हैं। तो यहाँ राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा नव प्रकार्यवाद के संबंध में सही नहीं है? यह संरचनात्मक प्रकार्यात्मक विस्तार करता है, यह प्रकार्यवाद के उद्देश्य को बढ़ाता है, यह विकसित सिद्धांत की अपेक्षा प्रवृत्ति है, यह संरचनात्मक प्रकार्यवाद की विनम्र संशोधन है। तो राइट आंसर होगा यह संरचनात्मक प्रकार्यवाद का विनम्र संशोधन है। यह कथन जो है नव प्रकार्यवाद के संबंध में गलत है। अगला है, आलोचनात्मक सिद्धांत के समानार्थी रूप होते हैं, अर्थात किसे हम आलोचनात्मक सिद्धांत से जो देख सकते हैं या जोड़ सकते हैं। उत्तर संरचनात्मक समाजशास्त्र को, उत्तर आधुनिक स्कूल परिप्रेक्ष्य को, उत्तर औद्योगिक परिप्रेक्ष्य को या फ्रैंकफर्ट स्कूल परिप्रेक्ष्य को। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रैंकफर्ट समुदाय जो है स्कूल है उसको हम आलोचनात्मक संप्रदाय के नाम से या स्कूल के नाम से भी जानते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसने यह विचार किया कि यूरोपीय घटना क्रिया विज्ञान और अमेरिकी अंतरक्रियावाद का सम्मिश्रण है? Derrida, Alfred Schutz, Louis Althusser या हुसर्ल। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड शुट्स जो है यूरोपीय घटना क्रिया विज्ञान और अमेरिकी अंतरक्रिया विज्ञान के मिश्रण की चर्चा जो है करते हैं। अगला है, the phenomenology of the social world पुस्तक के लेखक हैं गारफिंकल, शुट्स, लकमैन, बर्जर। तो राइट आंसर हो जाएगा phenomenology of the social world जो पुस्तक सर्वाधिक पूछा जाने वाला पुस्तक अल्फ्रेड शुट्स का है, यह भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट की कैटेगरी में शामिल किया जा सकता है।
अगला सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो कल संकल्पनाएं हैं और चिंतक हैं। तो कल्चरल डाइवर्सिटीज की बात करते हैं डीपी मुखर्जी, सोशल जस्टिस की बात करते हैं भीमराव अंबेडकर, प्योरिटी एवं पोल्यूशन शुद्धता एवं प्रदूषण की बात करते हैं लुइस ड्यूमो, फ्रीडम मूवमेंट की बात करते हैं, राष्ट्रीय आंदोलन की बात करते हैं ए आर देसाई। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा ए, चार एक दो तीन। अगला है भारतीय ग्रामीण समाज में जाति आधारित जजमानी प्रणाली निम्न में से किसका उदाहरण है? एकता का, विविधता का, विविधता में एकता का, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, विविधता में एकता का उदाहरण जो है भारतीय जाति में जजमानी व्यवस्था को माना जाता है। अगला है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए दिए गए कूटों के अनुसार। तो यहाँ जो हो जाएगा लोक कृषि नगर सातत्य की बात कौन करते हैं? तो रॉबर्ट रेडफील्ड। जनजाति कृषक सातत्य की बात करते हैं सुरजीत सिन्हा। कृषि संघर्ष की बात करते हैं वह ए आर देसाई करते हैं। और विद्रोह की बात करते हैं रणजीत गुहा। किसी विद्रोह की बात करते हैं रणजीत गुहा। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी। एक बार फिर से देख लेते हैं, लोक कृषि नगर सातत्य की बात करते हैं रेडफील्ड मतलब ए। उसके बाद जनजाति कृषक सातत्य की बात करते हैं सुरजीत सिन्हा बी। कृषि संघर्ष की बात करते हैं ए आर देसाई सी। और कृषि विद्रोह की बात करते हैं गुहा डी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला है पीजेंट लाइफ इन india नामक पुस्तक के लेखक कौन है? N K Bose, D P Mukherjee, Surjit Sinha या डेविड हार्डीमैन। तो पीजेंट लाइफ इन india पुस्तक के लेखक जो हैं एन के बोस जी हैं। अगला है किसका मानना है कि केंद्रीकृत नौकरशाही ने भारत में राष्ट्र निर्माण में योगदान दिया है? एम एन श्रीनिवास ने, आर बेनेडिक्ट ने, टी के उम्मन ने या सी डब्ल्यू मिल्स ने। तो राइट आंसर हो जाएगा रूथ बेनेडिक्ट का मानना है कि केंद्रीकृत नौकरशाही ने भारत में राष्ट्र निर्माण के योगदान दिया है। अगला है शहरी क्षेत्रों में पानी की कमी की समस्या निम्नलिखित में से कौन से कारक को संबोधित करती है? शहरी विकास को सीमित करना, वर्षा जल संचय उपायों को कड़ाई से लागू करना, जल निकायों को डंपिंग यार्डों में परिवर्तित करने पर रोक लगाना या पानी के मूल्य का निर्धारण करना। तो पानी की कमी को दूर करने के लिए वर्षा जल संचयन के उपायों को कड़ाई से लागू करने की आवश्यकता है। अगला सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। तो न्यासितता का जो धारणा है वह एम के गांधी से जुड़ा हुआ है। भूदान आंदोलन की बात करते हैं विनोबा भावे। हरित क्रांति की बात करते हैं एस एम स्वामीनाथ और श्वेत क्रांति की बात करते हैं पीजे कुरियन। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा तीन चार पाँच दो, तीन चार पाँच दो हमारा ऑप्शन ए है। अगला है, पुस्तक ट्राइब कास्ट एंड नेशन के लेखक कौन है? R Nesfield, F G Bailey, L P Vidyarthi या बेडन पावेल। तो ट्राइब कास्ट एंड नेशन पुस्तक की चर्चा करते हैं एफ जी बेली। अगला है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दिए गए कूटों के अनुसार। सूची एक में नारीवादी विचारधारा है, सूची दो में उनके उद्देश्य हैं। तो उदारवादी नारीवाद का मानना है वर्तमान संरचना में परिवर्तन किए बिना प्रथाओं में सुधार लाना जो है उदारवादी नारीवाद का मानना था। समाजवादी नारीवाद का मानना है कि दमन की जो बहुव्यवस्था है, प्रणालियाँ जैसे जाति, वर्ग एवं लिंग को इन्होंने संबोधित किया है। उग्र नारीवाद का मानना है कि समाज के समग्र व्यवस्था को समाप्त करके फिर से अर्थात पुनर्व्यवस्था लानी चाहिए। वहीं उत्तर आधुनिक नारीवादियों का जो संबंध है वर्तमान संरचनाएं एवं विचारधाराओं का विध्वंस करना है। तो यहाँ पे कूट हो जाएगा चार एक दो तीन, चार एक दो तीन हमारा ऑप्शन बी में है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।